हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार। अभी जो अगस्त का एग्जाम आप लोगों ने दिया या अगस्त का जो क्वेश्चन पेपर आप लोगों ने देखा, जितने भी बच्चे Sociology की तैयारी कर रहे हैं और दिसंबर 2024 जिनका टारगेट है कि हम जेआरएफ लाना चाहते हैं, तो उनको ये लग रहा है कि यार क्या अगस्त की तरह का पेपर भी दिसंबर में आया आएगा, और अगर ऐसा ही पेपर आया तो हम क्या करेंगे। बहुत चिंता सता रही है, काफी सारे बच्चे डरे हुए हैं, लगातार हमें मैसेजेस आते हैं कि सर अगर दिसंबर में भी इसी तरह का पेपर आया तो क्या होगा, कैसे हम लोग आगे अपना तैयारी करें। इसी से रिलेटेड आज मैं आप लोगों के सामने उपस्थित हूं ये टॉपिक लेकर के कि दिसंबर एग्जाम में अगर Difficulty Level सेम हुआ तो हमें किस तरह से तैयारी करनी चाहिए, अपने तैयारी में क्या-क्या परिवर्तन लाने चाहिए और बहुत अच्छा परफॉर्मेंस देने के लिए, टफ से टफ पेपर में भी बहुत अच्छा स्कोर करने के लिए क्या करना पड़ेगा। तो दो तीन चीजों पे यहां पर हम फोकस करेंगे कि क्या-क्या डिफरेंस है पहले की तैयारी जो आप करते थे और इस बार क्या डिफरेंस रहेगा, और कैसे जो गैप रह गया है उसको हम कवर कर पाएंगे। और बहुत बड़ी चीज एक हम ये समझेंगे कि क्या सच में पेपर बिल्कुल आउट ऑफ बाउंड्री था। ये सारी बातें हम लोग आज डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहली बात तो ये है स्टूडेंट्स कि जिन्होंने दिसंबर का पेपर देखा है और जिन्होंने नहीं देखा है, दोनों उस पेपर को एक बार फिर से देखेंगे, ठीक। सबसे पहली बात, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, सबसे पहला पॉइंट आपको ये करना है, एनालाइज इट। देखिए, मैं अभी आप लोगों को एक सेशन लेकर के आऊंगा जो मैं हमेशा लाता हूं, जो पढ़ाया वही आया, ठीक है। तो मेरे ख्याल से वेडनेसडे और फ्राइडे को यूट्यूब पे 11 बजे मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा, जो पढ़ाया वही आया। उसके पहले आप लोगों को पेपर को एनालाइज कर लेना चाहिए। एनालाइज अगस्त 2024 पेपर। अब आप इस अगस्त के पेपर में देखिए, अगर आपको ऐसा लगता है कि सारी चीजें अननोन है, बिल्कुल मोर देन 60 क्वेश्चंस अगर आपको अननोन लगते हैं, तो भाई ये समझ लीजिए कि अलार्मिंग बेल है आपके लिए, एक वार्निंग है आपके लिए, एक चेतावनी है आपके लिए। बात समझ रहे हैं? अगर आपके 60 क्वेश्चंस अननोन लग रहे हैं, आपको लग रहा है कि अरे ये तो मैंने कभी देखा ही नहीं था, ये कैसे क्वेश्चन आ गया है यार, मतलब 60 से ज्यादा क्वेश्चन ऐसे जो आपने कभी देखे ना हो, तो भाई सच में आपको डरने की जरूरत है और रियल में आपको डरना चाहिए। और ये आपके लिए एक वार्निंग है कि भाई आप अच्छी तरह से कवर करें चीजों को, फिर से पढ़ें, क्योंकि इसका मतलब आपकी नॉलेज Sociology को लेकर के बहुत कम है। अगर आप 60 क्वेश्चंस आपको ऐसे लगते हैं कि अननोन थे और केवल 40 ही क्वेश्चन ऐसे थे जो हमारे देखे हुए थे, बात समझ रहे हैं आप, जो आपने देखा था, जो आपको लगता था कि यार ये, ये, ये हम जानते हैं भैया, और 60 के क्वेश्चन जो थे अरे बाप रे बाप वो हमने कभी देखे नहीं। अगर आपको ऐसा लगता है बॉस, तो मैं बता रहा हूं कि आपको सही में चिंता करने की जरूरत है और आपको स्ट्रिक्टली पेड क्लास ज्वाइन करना चाहिए, चाहे आप किसी भी इंसान की ज्वाइन कीजिए, strictly go for paid class. अब आपको लग रहा होगा कि यार मैं अपना पेड क्लास का आ, प्रचार कर रहा हूं, तो मैं ये नहीं कह रहा कि मेरी क्लास आके ज्वाइन कर लो, मेरी क्लास में बैठ जाओ, मेरे को पैसा दे दो, मैं आपसे नहीं कह रहा हूं। मैं कह रहा हूं आपको स्ट्रिक्टली पेड क्लास की जरूरत है। अगर आप 60 क्वेश्चन अगस्त के पेपर में अगर आपको ऐसा लगता है कि 60 क्वेश्चंस जो थे वो मैं आ, मतलब मुझे ऐसा लगा कि अरे बाप रे ये क्वेश्चन कहां से आ गए और 60 के करीब क्वेश्चन ऐसे थे, तो फिर आपको पेड क्लास करने की जरूरत है और बहुत अच्छे टीचर से आपको पढ़ने की जरूरत है। सेकंड, ऐसे लोग जिनके 50 टू 40 क्वेश्चंस ऐसे थे जो अननोन थे, तो उनको भी बहुत मेहनत करने की जरूरत है, ठीक है। अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो आपको भी बहुत मतलब शिद्दत से आपको फ्री क्लासेस जरूर फॉलो कीजिए। दोनों क्लासेस वाईटी और मास्टर क्लास दोनों ही आपको बहुत शिद्दत से फॉलो करना चाहिए, और अगर आप पेड क्लास ज्वाइन कर सकें तो आपको जरूर करना चाहिए, पेड और सेल्फ स्टडी। सेल्फ स्टडी करते हैं तो लगातार कंसिस्टेंसी बहुत इंपॉर्टेंट है, डिटेल, डिटेल में कॉन्सेप्ट को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला कंसिस्टेंसी, चाहे दुनिया इधर उधर हो जाए, आपकी पढ़ाई नहीं, अगर आपको पता भी लग जाए कि कल दुनिया खत्म हो जाएगी तब भी आपको आज पढ़ाई करनी है, क्योंकि क्या भरोसा है, कोई भरोसा थोड़ी है दुनिया का। आपको लग रहा है कि कल दुनिया खत्म हो जाएगी और मान लो नहीं हुई खत्म तो फिर एग्जाम देने ही। तो इसलिए कंसिस्टेंसी बहुत जरूरी है और डिटेल्ड कॉन्सेप्ट का understanding, detail understanding of concept.
हर एक अवधारणा को आपको बहुत व्यापक रूप से आलोचनात्मक विश्लेषण करते हुए अध्ययन करना है, सीधी सी बात है, ठीक है। आपको सोचना है कि कैसे क्वेश्चंस आ सकते हैं, क्या क्वेश्चन एनटीए पूछ सकता है और फिर उसको कवर करना है। थर्ड वो स्टूडेंट्स होते हैं जिनके की थर्टी टू फोर्टी क्वेश्चंस ऐसे रहे जो नहीं पता थे, बाकी सेवेंटी क्वेश्चंस तो पता थे बॉस, तो उनको इतना घबराने की जरूरत नहीं है दोस्त, ठीक है। तो थर्ड कैटेगरी के स्टूडेंट जो हैं उनके लिए इतना डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो काफी आसान है। एक दो महीने आप थोड़ा तीस दिन चालीस दिन अगर आप लगातार अच्छे से कवर कर लेंगे तो वो सारी चीजें जो बची हुई हैं, अगर आप ये मान लीजिए कि आपको सत्तर क्वेश्चंस पता थे, साठ से सत्तर क्वेश्चंस आपके नोन थे, आपको लगता है कि यार ये तो मेरे को मालूम था लेकिन थोड़ा सा कहीं ना कहीं गड़बड़ होने की वजह से कुछ बात हो गई है, तो फिर ये फिक्र वाली बात नहीं है, ये टेंशन वाली बात नहीं है। लेकिन बाकी के जो दो कैटेगरी हैं, एक वो जिनको लग रहा है कि साठ क्वेश्चन ऐसे आ गए थे, बाप रे पता ही नहीं कौन से हैं, दूसरे वो जिनके पचास में से चालीस पचास या चालीस क्वेश्चन ऐसे थे जो कि अननोन थे, ठीक है। तो आप दोनों को पेड क्लास लेने की जरूरत है, लेकिन सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट वाले लोग ज्यादा डरे नहीं, घबराए नहीं, अपनी पढ़ाई को आराम से बिल्कुल शांति के साथ। अब यहां पर मैं आपको एक बात और बता देना चाहता हूं, बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं जो आपके जीवन में हमेशा काम आए। आपके मन में ना शांति होनी चाहिए, आपके मन में पीस होनी चाहिए, आपके मन में कॉन्फिडेंस होना चाहिए। पीस जो है ना, शांति, ये कॉन्फिडेंस की बहुत बड़ी निशानी। एक छोटी सी कहानी मैं आप लोगों को यहां पर बताना चाहूंगा। ऐसे लोग घबराते नहीं हैं, शांत रहते हैं। एक बार क्या हुआ कि चार्ली चैपलिन ने यह समझने के लिए कि क्या कोई मुझसे भी बेहतर चार्ली चैपलिन का कैरेक्टर परफॉर्म कर सकता है, उसके मन में यह सवाल आया कि क्या कोई मेरे से भी अच्छा, मैं खुद चार्ली चैपलिन हूं, लेकिन क्या चार्ली चैपलिन का कैरेक्टर मुझसे ज्यादा अच्छी तरह से कोई परफॉर्म कर सकता है? उसको लगा कि यार क्यों नहीं कर सकते, इस दुनिया में लोग कर सकते होंगे। तो चार्ली चैपलिन ने खुद एक कंपटीशन ऑर्गेनाइज किया और उसने किसी को नहीं बताया कि वो खुद भी उसमें पार्टिसिपेट करने वाला है। उसने कंपटीशन ऑर्गेनाइज किया और वो खुद भी चार्ली चैपलिन बन करके गया। अब चार्ली चैपलिन जो बन कर जाता है तो सारे लोग लगभग एक से ही लगते हैं, कोई ये नहीं कह सकता कि ये चार्ली चैपलिन है कि ये नहीं है। और चार्ली चैपलिन का खुद का रियल चेहरा अपने को नहीं मालूम है कि कैसा दिखता होगा, वो पूरा पुता हुआ तो रहता है वो।
तो चार्ली चैपलिन ने उसमें पार्टिसिपेट किया और बहुत सारे लोग आए पार्टिसिपेट करने के लिए, लेकिन जीत गया चार्ली चैपलिन। जो रियल वाला चार्ली चैपलिन था वही जीत गया। और जब वो जीत गया, फर्स्ट आ गया, तो बहुत खुश हुआ। उसने बोला कि अरे मैं जीत गया, जीत गया, जीत गया। उसको थोड़ी देर बाद याद आया कि अबे मैं तो रियल वाला हूं, तो इसमें कौन सी बड़ी बात हो गई कि मैं जीत गया, मैं ही तो रियल हूं। तो फिर वो चार्ली चैपलिन जो रियल वाले थे वो फर्स्ट आ गए थे, लेकिन वो चुपचाप उठे अपनी चेयर से और उठ करके चुपचाप चले गए शांति से। उन्होंने किसी को नहीं बताया कि मैं ही रियल हूं और मैं ही फर्स्ट आया हूं। मतलब आप समझ रहे हैं, ये होता है कॉन्फिडेंस, ये होता है अपने अंदर शांति। ना ही जैसे अब आपके साथ क्या हुआ, आप अगस्त का एग्जाम देने के लिए गए, हो सकता है कि आपको 60 टू 70 क्वेश्चंस ऐसे मिले जो कि अरे वाह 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 सर देखे तो थे, लेकिन कुछ 30 क्वेश्चंस ऐसे मिल गए, 30 भी क्यों, 20 क्वेश्चन से, क्योंकि 10 क्वेश्चंस तो वो पैसेज वाले होते हैं, केवल 20 क्वेश्चंस ऐसे मिल गए जो कि टफ थे। उसमें कुछ क्रोनोलॉजी थी, कुछ 10 के करीब क्रोनोलॉजी थी और 10 के करीब कुछ ऐसे क्वेश्चंस आ गए। मान लीजिए बदनसीबी है कि भाई टफ ही क्वेश्चंस आ गए। 20 क्वेश्चंस ने आपको इतना हिला के रख दिया कि आप उन 80 क्वेश्चन में अपना परफॉर्मेंस अच्छा नहीं कर पाए। ये किसकी गलती है? इसका मतलब यह है कि आप अपने अंदर से अपने आप को शांत नहीं रखते। अब ये जो अंदर से शांति है, अंदर से कॉन्फिडेंस है जिसकी कमी है आपके अंदर, ये आप कैसे दूर कर सकते हैं? ठीक, वो क्वेश्चंस भी मैं आप लोगों को बताऊंगा कि वो कौन से क्वेश्चन हैं जिन्होंने आपको परेशान किए। वो क्वेश्चंस भी मैं आज लेकर के आया हूं, तो वो भी क्वेश्चंस हम लोग डिस्कस करेंगे। ऑलमोस्ट हर एक क्वेश्चन में क्रोनोलॉजी के ऐसी किताब मिलेगी आपको जो आपने पढ़ी हुई थी। ऐसा नहीं है कि वो आपने पढ़ा नहीं था, ठीक, ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं होगा, एक या दो क्वेश्चन छोड़ करके ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं होगा जिसमें आपको ये लगे कि यार ये तो बिल्कुल ही बाहर से आ गया। अगर आपने पेड क्लास की है मेरी और आपने यूट्यूब क्लास भी देखी और आपने मास्टर क्लास भी देखी, तो ऐसा क्वेश्चन हो ही नहीं सकता। आगे मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आप अगस्त की जो दिसंबर की तैयारी है, दिसंबर 2024 की, उसको आप कैसे करेंगे, क्या स्ट्रेटेजी अपनाएंगे, क्या चीजें चेंज करना है, क्या परिवर्तन करना है। अब भी जस्ट 5 मिनट पहले भी एक स्टूडेंट ने मुझे मैसेज किया और मुझसे यही पूछ रहा था कि सर मुझे दिसंबर 2024 में जेआरएफ लाना है, तो आप बताइए कि अब मुझे किस तरह से रणनीति बनानी चाहिए, क्या आ, मतलब स्ट्रेटेजी होनी चाहिए जिससे कि मैं अपनी जो तैयारी है वो अच्छी तरह से कर सकूं।
तो बहुत अच्छा सवाल है और उसी सवाल का जवाब देने के लिए मैं आप लोगों को ये वीडियो बना रहा हूं। तो इसमें आखिरी तक देखिए, क्योंकि आखिरी में मैं आपको पूरी स्ट्रेटेजी बताऊंगा, कंक्लूड करेंगे इस चीज को कि अब हमें क्या-क्या करना चाहिए, है ना। वो जरूरी है, कंक्लूड करना जरूरी है, कंक्लूजन देखना बहुत ज्यादा जरूरी है। ठीक, तो ये नहीं है कि अब आप जंप कर जाएं कंक्लूजन पे, क्योंकि आपको मोटिवेट करने का काम मेरा है। जब आप इस पूरी वीडियो को देखते हैं ना लगातार, तो स्टेप बाय स्टेप आपका ब्रेन जो है उसका स्टॉर्मिंग होता है, और अगर आप बीच से छोड़ के चले जाते हैं तो उसका स्टॉर्मिंग नहीं हो पाता है। तो मेरे को थोड़ा प्रचार भी करना पड़ता है। तो अभी एनरोलमेंट चल रहा है, डिस्काउंट चल रहा है, अगर आप एनरोल करना चाहते हैं तो सिक्स नाइन जीरो फाइव रुपीज में एनरोल कर सकते हैं। और अगर आप M A N O J code इस्तेमाल कर लेते हैं तभी आपको ये सिक्स नाइन जीरो फाइव वाला, अ, जो क्लास है वो मिलेगा, डिस्काउंट है वो मिलेगा। कोड कैसे इस्तेमाल करते हैं तो ये भी मैं आप लोगों को यहां पर बता दूंगा, और बता दूंगा क्या, मैं बता देता हूं कि कोड कैसे इस्तेमाल किया जाता है, जिससे कि आप आसानी से कोड लगा करके खुद भी, और नहीं बन पाता है तो उसको मैं हेल्प भी कैसे मिलेगी आपको वो भी मैं आपको बता दूंगा, वो नंबर वगैरह भी मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। ठीक है, तो सबसे पहले आप देख लेते हैं कि भाई, अ, एक बार गूगल पे जाते हैं और पता करते हैं कि कैसे आपको क्या करना है, किस तरह से आप जो है, मैं अपने आप को भी छिपा लेता हूं, और किस तरह से आप कोड लगा सकते हैं। तो जैसे आपने गूगल की वेबसाइट खोली तो ऐसे ही आप ऐप भी डाउनलोड कर लीजिएगा, ऐप से भी हो जाता है, नहीं तो डायरेक्ट गूगल से टेस्ट बुक डाल दीजिएगा, टेस्ट बुक डॉट कॉम। ठीक है, टेस्ट बुक डॉट कॉम डाल दीजिएगा और उस पर ये जैसे ही आप टेस्ट बुक डॉट कॉम डालते हैं तो ये वाला पेज खुल जाता है ना, सीधे सीधे एनरोलमेंट का पेज खुल गया है, देख रहे होंगे आप। तो यहां पर लिखा हुआ है एनरोल नाउ, यहां पे क्लिक कर दीजिए आसानी से, कोई दिक्कत नहीं है। और आप देखिए यहां पर फीस कितनी बता रहा है, बीस हजार चौरानवे रुपए फीस बता रहा है। अब यहां पर आपको क्या करना है, ये कूपन अप्लाई करने का ऑप्शन दिया हुआ है, तो इसको, इस कूपन को अप्लाई कर दीजिए। अब यहां पे ऑलरेडी मैंने अप्लाई किया था, ठीक, तो यहां पे आपको लिख देना है M A N O J, M A N O J, ठीक, मनोज, और इसको आप दबाना है, जरूर से अप्लाई कर देना है। तो ये जो आपकी जो डिस्काउंट है वो आपको लागू हो जाएगा, ठीक, छह हजार नौ सौ पांच रुपए दिखने लगेगा आपको, तो six thousand nine hundred five rupees में आपको मिल जाएगा वो कोर्स जो बीस हजार चौरानवे का ये बेच रहे हैं, ठीक। और ईएमआई भी अवेलेबल है, तो दो हजार तीन सौ एक रुपए तीन ईएमआई करके आप पे कर सकते हैं, आसान है, ठीक है, कोड लगाना भी आसान है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि आप दिसंबर में किस तरह की स्ट्रेटेजी रखें, क्या करें कि आपका जो जेआरएफ का सपना है वो पूरा हो सके। अब एक और छोटी सी कहानी मैं आप लोगों को यहां पर बताऊंगा। अलेक्जेंडर की एक कहानी है। अलेक्जेंडर कहते हैं कि अपने गुरु से कहते हैं अलेक्जेंडर कि गुरुजी जो पूर्व में रहने वाले लोग हैं, यानी हम लोग ईस्ट के लोगों से बहुत फैसिनेशन था उस समय, बहुत आकर्षण था कि यार ईस्ट में बहुत सारा पैसा है, सोने की चिड़िया है भारत। तो अलेक्जेंडर ने अपने गुरु से पूछा कि हम लोग ईस्ट की इतनी ज्यादा बातें करते हैं, लेकिन हम लोगों के अंदर एक डर भी है ईस्ट को लेकर के, वहां कोई जाना भी नहीं चाहता। अगर वहां पे इतनी दौलत है, इतना पैसा है, तो क्यों ना हम ईस्ट को पूरा कब्जे में कर सकते, कर सकें। क्यों ये संभव नहीं हो पाया? कोई क्यों हमारे यहां से आज तक जाकर के वहां पे पूरा राज क्यों नहीं कर पाया और टिका क्यों नहीं? तो उसके गुरु जी कहते हैं कि बेटा बहुत बड़ी बात यह है कि अगर तू इतना बड़ा सपना देखता है, अगर तुझे लगता है कि तू इतना बड़ा काम करना चाहता है कि तू ईस्ट में जा करके ईस्ट को कब्जा करना चाहता है, तो एक काम करना पड़ेगा। तो क्या काम करना पड़ेगा? बोले कि जो पिछले बार जो हार के आए हैं ना वापस वहां से, बहुत बड़ा कारण था उसके लिए। ठीक, कहानी में बताऊंगा आपको, लेकिन सबसे पहले यहां पर मैं बता देता हूं कि ये हमारा व्हाट्सएप ग्रुप नंबर है और ये टेलीग्राम चैनल का आईडी है, तो दोनों को आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो ज्वाइन कर लीजिएगा, आपको फायदा होगा। ठीक, फिर उसके बाद पेपर वन की क्लास नहीं करते हैं तो करना शुरू कर दीजिए। हाँ, तो अलेक्जेंडर से ने, मतलब गुरुजी ने उसके बोला अलेक्जेंडर को कि अगर तुम्हें एक अच्छा दोस्त मिल जाए तो तुम जरूर ईस्ट क्या पूरी दुनिया फतेह कर लोगे, लेकिन तुम्हें अच्छे दोस्त की आवश्यकता है। तो अलेक्जेंडर ने कहा कि अच्छा दोस्त क्या होता है? तो उसके गुरुजी ने बताया कि अच्छा दोस्त हमेशा आपके लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए आपका सहयोग करेगा, वही अच्छा दोस्त है। अगर बीच में आपको धोखा दे दे आपका दोस्त, उससे खतरनाक कोई चीज नहीं होती। यानी भरोसेमंद दोस्त अगर आपको मिल जाए कैसे भी करके, चाहे वो सैनिक हो, नॉर्मल, चाहे आप पैसा दे करके खरीदें उसको, लेकिन आपके पास एक अच्छा दोस्त होना चाहिए जो आपके अच्छे भविष्य के लिए चिंता करे।
जो आपके साथ मिलकर आपकी लड़ाई लड़े, जो आपके सुख में आपके दुख में आपका साथ दे। तो ईस्ट क्या है, पूरी दुनिया जीत लोगे बेटा तुम। बात समझ में आ गई। तो फिर अलेक्जेंडर ने अपने पास एक सैनिक रखा था जो उसका बहुत अच्छा दोस्त था, बहुत अच्छा, हमेशा उसके साथ रखता रहता था, और इसीलिए अलेक्जेंडर को लोग गे भी समझते थे। उस समय कोई, कोई दो लड़के आपस में ऐसे मिल घुल मिल जाएँ, एक ही टेंट में रहें, तो बहुत गलत समझा जाता था। वो ये दोस्ती वोस्ती नहीं समझते थे उस समय के लोग, इसीलिए अलेक्जेंडर बदनाम था और कहा जाता था कि वो गे है। ऐसा, जबकि ऐसा था नहीं कि गे है, गे है वो, क्योंकि उसके बहुत सारी संतानें थे, रही हैं अलेक्जेंडर की, ठीक है। तो स्टूडेंट्स, यहाँ मैं आप लोगों को इसलिए बता रहा हूँ कि जो लक्ष्य आप प्राप्त करना चाहते हैं, जो आपका एम है, जो आपका टारगेट है, आप अकेले तैयारी करते हैं, लेकिन सोचिए कि अगर आपको किसी का साथ मिल जाता है तो आपकी तैयारी में चार चाँद लग जाएँगे। आपकी तैयारी कितनी आसान हो सकती है। किसी ने कहा था कि समय को मल्टीप्लाई करना चाहिए। जो काम आप कर रहे हैं अगर कोई दूसरा कर सकता है तो उससे करवा लो और अपना खुद महत्वपूर्ण कार्य करो। तो स्टूडेंट्स, आप खुद से जाकर के मटेरियल को यहाँ वहाँ सर्च करेंगे, उसमें कितना टाइम वेस्ट होता है। तो दो बातें हैं, एक तो आप मेरी बुक ले लीजिए या तो फिर आप पेड क्लास ले लीजिए, या दोनों ले लीजिए, बेस्ट रहेगा, सबसे बेस्ट ऑप्शन है कि दोनों ले लीजिए, मजा आ जाएगा आपको। बुक अमेजॉन पे अवेलेबल है और पेड क्लास के लिए आपको टेक्स्ट बुक पे अभी मैंने आपको बताया कि कैसे आप पेड क्लास ले लेते हैं, ले सकते हैं, है कि नहीं। तो बहुत सारे बच्चे ऐसे भी देख रहे होंगे ये लेक्चर जो कि जिन, जिनको ये समझ में नहीं आ रहा होगा कि यार हमने पेपर देखा नहीं है तो ऐसा कौन सा पेपर टफ आया था। तो मैं आपको बता देता हूँ कि ऐसा भी क्वेश्चन नहीं था वो कि जो पढ़ाए हुए में से नहीं था, लेकिन क्रोनोलॉजी के क्वेश्चंस को देख करके जो बच्चे घबरा गए थे तो उनके मन में जो शांति थी वो, वो गड़बड़ हो गई, वो वल्नरेबल हो गए और कहीं ना कहीं उनका कॉन्फिडेंस गिर गया वो क्वेश्चंस देख करके, और वो कहीं ना कहीं आते हुए क्वेश्चंस भी जो है ठीक से समझ नहीं पाए। ठीक, तो वो क्वेश्चन कुछ इस पर, इस प्रकार के थे। मैं अपने आप को थोड़ा राइट साइड में कर देता हूं। अच्छा, अभी मैं बाहर हूं तो बहुत अच्छी बात है कि आप लोग सब देख पाए हैं। थोड़ा सा मैं इस साइड कर लेता हूं अपने आप को।
हम्म, अब आपको क्लियर दिख रहा होगा। तो जैसे इस तरह के क्वेश्चंस थे जिन्होंने आप सबको बहुत परेशान किया है ना। तो देखिए आप, अब क्या आपको ये लगता है कि मॉडल्स ऑफ डेमोक्रेसी जो किताब है डेविड हेल्ड की वो हमने नहीं कवर की होगी? तो ये किताब भी हमने कवर की थी। पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज एंड्रयू हॉगवुड की किताब हमने, स्टीफन ल्यूक की किताब हमने कवर की थी। लेकिन बस ये है कि उसके आगे हमने ईयर नहीं लिखा था, ये कमी है। मैंने आपको शुरू में बोला था कि जो कमी है बस उसको दूर कर लीजिए, आपका काम बन जाएगा, फिर से आप 80-90 पे आ जाएंगे। यहां पर भी आप किताब देखिए, एंथोनी गिडेन की किताब हमने कवर की, लिक्विड मॉडर्निटी, रिस्क सोसाइटी, ये सारी किताबें कवर्ड हैं, सारी की सारी। पीटर बर्जर की भी किताब कहीं ना कहीं कवर्ड होगी, लेकिन वो उतने अच्छे से ध्यान नहीं है मुझे, इसलिए तीन किताबें तो कवर्ड ही पढ़ाए हुए में से था। बस क्या मिसिंग था, ईयर, तो उसको आप जो मिसिंग है उसको आप पूरा कर लीजिए। हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन पेपर अभी फिर से हमारी स्लाइड से था, ठीक। यहां पर भी वही है कि ये सारी किताबें, रॉबर्ट रेड डाहरेंड्रॉफ की किताब, वार्नर की किताब, तो ये किताबें जो हैं उनका अगर आप ईयर्स लिख लेते हैं, social class and social stratification, Saunders की किताब, तो अगर आप ईयर लिख लेते हैं तो आपका काम आसान हो जाता है, ठीक। उसी प्रकार से ये जो चीज है, थोड़ा रिवॉल्यूशन वाले टॉपिक को ऐड कर लीजिए, बाकी सब चीजें कवर की हुई हैं, लेकिन बोल्शेविक्स और पैलेस रिवॉल्यूशन वगैरह जो है उसको थोड़ा सा देख करके कवर कर लीजिए। और वैसे भी ये क्वेश्चन जो है डिलीट करना चाहिए ये क्वेश्चन, क्यों? क्योंकि पैलेस रिवॉल्यूशन नाम, बहुत सारे रिवॉल्यूशन हुए हैं पैलेस नाम के, और ये ये जो सीक्वेंस है ये कहीं बैठ नहीं रहा। अब आपको दिसंबर 2024 के लिए क्या-क्या चीजें करनी है। पहली बात, जो भी आपके पास किताब है, जो भी आपके पास नोट्स हैं, ठीक, उन सबको आपको अपडेट करना है। जो ऑथर्स हैं उनकी किताबें ध्यान रखनी है, जो इंपॉर्टेंट ऑथर्स हैं, और विथ ईयर उनको याद रखने की कोशिश करना है। अब ईयर कैसे याद रखोगे, तो एक पोस्टर बनाओ, हमेशा जब भी पढ़ते हो तो एक पेपर पे सारी किताबें लिखा करो और फिर उसके बाद उसको दीवार पे चिपका दिया करो और उसको देखा करो प्यार से।
ठीक है। और शांति रखो यार अपने दिमाग में, शांति रखने से ही बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं। और ये शांति कैसे आएगी? बहुत सारा revision, बहुत सारा revision, जितना revision कर सकते हो revision करो। अगर आप बुक पढ़ते हो या क्लास करते हो, उसका फायदा तभी मिलता है जब आप उसको तीन या चार बार करो। और ऐसा नहीं कि एक ही दिन में बैठ के तीन चार बार देखिए, ये गधा है जो ऐसा करता है। उसको डिवाइड कीजिए, चार महीने में दो या तीन बार आप लेक्चर देखिए, चार महीने में कम से कम, ठीक, चार महीने में दो या चार महीने में कम से कम चार बार तो आप लेक्चर देख ही लीजिए, चार बार तो सेम कॉन्सेप्ट से गुजर जाइए, फिर आप जो है इतने मजबूत हो जाएंगे, इतने स्ट्रांग हो जाएंगे कि आपको कोई ताकत हिला नहीं सकती। सबसे पहली बात यह है, आपको करना क्या है, एवरीडे स्टडी करना है। जो शेड्यूल मैंने आपको पिछले बार बताया था कि टाइम टेबल की कि कैसे आप दिसंबर 2024 का एग्जाम कर सकते हैं, उसके 5000 व्यूज हैं, उस वीडियो को देख लीजिए, बहुत सारे लोगों ने लाइक किया। अगर आपने लाइक नहीं किया उस वीडियो को तो ढूंढ करके लाइक कर दीजिएगा, ठीक। फिर मॉक और प्रीवियस ईयर पेपर्स पर फोकस कीजिए, पावरफुल नोट्स बनाइए एग्जाम के लिए, जो आप एग्जाम के टाइम पे पढ़ेंगे 10 दिन में। Revision before every new class, जितने भी आप नया क्लास करते हैं उसके पहले ओल्ड क्लासेस का आप revision करिए। वीकली revision रखिए कि भाई सैटरडे संडे मुझे revision करना ही करना है। और मंथ में एक दिन दो दिन ऐसा रखिए जिसमें आपने पूरे मंथ में जो पढ़ा हुआ है वो सब रिवाइज करिए। इतना कीजिए, 100% आपका जेआरएफ आएगा, 100% जेआरएफ, 100% आप जेआरएफ लाएंगे। कोई ताकत नहीं है इस दुनिया में जो आपको रोक सके। और एक दोस्त के रूप में मैं आपके साथ हूं, क्योंकि आपकी सफलता में दूसरे नंबर पे सबसे ज्यादा खुश होने वाला मैं ही हूं, समझ गए? <laughs> तो भाई ये दोस्ती कैसे बनती है? जब आप पेड क्लास करते हैं, जब आप यूट्यूब क्लास करते हैं, जब आप मास्टर क्लास करते हैं, तब ये दोस्ती स्ट्रांग हो जाती है, क्योंकि हमारी और आपकी दोस्ती लक्ष्य पे आधारित है। जिस दिन आप जेआरएफ ले आते हैं आप चले जाते हैं, है ना, लेकिन हाँ खुशी दोनों को होती है और हमेशा बनी रहती है। फिर आप जब भी मैसेज करते हैं तो आप पूछिएगा, हर एक स्टूडेंट जो भी हमारे जेआरएफ लेकर के चले जाते हैं या यूजीसी नेट क्वालिफाई कर लेते हैं, फिर मैसेज करते हैं तो बात होती है। टीचर्स डे में देखिए कितने सारे बच्चों ने विश किया है कि नहीं। तो सक्सेसफुल बनिए, और सक्सेसफुल कैसे बनेंगे? जब आप सही दिशा में तैयारी करेंगे। तो सही दिशा में तैयारी करने का यही है कि भाई कभी भी मिस मत कीजिए तैयारी को। जिस तरह से आप खाने को मिस नहीं करते, उस तरह से आप स्किप नहीं करते। मिस तो करते हैं, स्किप नहीं करते। ठीक, अपनी पढ़ाई को कभी स्किप मत कीजिए, है ना। हो सकता है जरूरी काम आ गया, लेकिन उस दिन भी थोड़ा बहुत पढ़िए। ऐसा मत कीजिए कि बिल्कुल स्किप कर देते हैं, है ना। तो लगातार पढ़िए, रोज पढ़िए, revision करिए, फिर देखिए ना कैसे नहीं होता है। और टफ से टफ क्वेश्चन हो जाएगा, बस उसको आपको अपडेट करना है। जो टॉपिक वाइज बुक्स मैंने आपको लिखाई हैं उनके आगे ईयर लिख लीजिए ढूंढ ढूंढ के, फायदा होगा आपको। और जब आप ढूंढेंगे तो और भी बुक्स मिलेंगी आपको, और भी बुक्स दिखेंगी, ठीक है। तो इतना काम कीजिए, हंड्रेड परसेंट मैं आपको बता रहा हूं कि आपका जेआरएफ जो है वो पक्का हो जाएगा। तो छह हजार नौ सौ पांच रुपए में आपको कैसे बैच मिल सकता है, कैसे आप कोड लगा सकते हैं, ये सारी चीजें मैंने आपको बता दी, ठीक। लगा लीजिएगा और पेड क्लास ले लीजिए। Foundation batch 2.0 स्टार्टेड है, और अगर अभी तक आप व्हाट्सएप ग्रुप या टेलीग्राम ग्रुप का हिस्सा नहीं है तो बन जाइए, ठीक। पेपर वन की क्लास नहीं देखते हैं तो देखना शुरू कर दीजिए। Thank you very much. मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो से आपको बहुत फायदा मिलेगा, और जो कहानी मैंने आपको सुनाई है वो केवल कहानी मत बनने दीजिएगा, अपनी लाइफ में उतारिएगा और सफलता की सीढ़ी लगातार चढ़ते जाइए, ठीक। Thank you very much.